नमस्कार दूस्तों एक बार फिर से हमारी चैनल जोहर जाहर घंटेक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जैसे करल मैंने एक वीडियो डाली थी कस्तुर्बा गांधी बाली का आवाइसी बिदाले में जो बेकेंसी आने वाली है 25 जून को उसके बारे मैंने सारे डिटेल बताया था लेकिन फिर भी आपके बहुत सारे प्रस्थन थे जिसका जवाब मैं इस वीडियो में ला रहा हूं क्योंकि इस वीडियों मैं ने आपको नहीं बता पाया था आपको सारे लोग यहення जो कमेंट कर रहे है और इस वीडियो में आपका सारा प्रोइब्लम सौल्व करने वाला हूं सारे आपके confusion दूर करने वाला हूं तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने पहले आपसे एक बिंती कि अगर चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार और वीडियो को लाइक कर दो अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर दो ताकि उनको भी पता चल जिला से अलग-अलग भेकेंसी निकलेगी तो यहां पर सबसे ज्यादा प्रश्द्न जो आये हैं वो यह आये हैं कि इसके लिए इससे जो योग्यता होगी वो क्या होनी चाहीए तो सबसे पहले मैं आपको योग्यता बताता हूँ देखिए मैंने यहाँ पर पिछले साल जो भेकर से निकला था वो नोटिश निकाला हुआ है और सेशनिक योग्यता इसी परकार रहेगी देख लिजे आप देखिए गड़वा जिले के अंतरगा संचालित कस्तूरबा गांधी पाली का आवाई से बिदाले में रिक्त पदो के बिरूद लगू समीदा के आधार पर चैन हेतु आविसक सुझना तो यह मैं बता दूँ यह प्रिवियस यर्स का है और इसी के अनुसार आगे भी रतार और एक चीज बता दूँ यहां पर जो यहां पर जो भेकेंसी आने वाली है कस्तूरबा गांधी में तो इसमें जो पढ़ाय होती है दूस्तों कच्छा 6-8 होती है और 9-12 तक की होती है ठीक है तो उसी के अनुसार यहां पर जो योग्यता है वो मैं आपको बताने वाले हैं तो सबसे पहले योग्यता बता दूँ कितना कितना योग्यता किस परकार होनी चाहिए मालिजी आप तो 45% के साथ असनातक उतिर्न और उचतर योग्यता धारी को चैन में प्रात्मिक्ता दी जाएगी यानि जिसका ज्यादा इलिजबलिटी रहेगा उसको प्रायरिटी ज्यादा दी जाएगी यह लिखा हुआ ठीक है और दूसरा जो है प्रसेचनिक अहर्ता माहिनेता प्रा को मुका नहीं मिला था क्योंकि six to eight में पढ़ाना है नो से बार में पढ़ाना है ठीक है अब आगे देखे सिच्छक पात्रता परिच्छा राइष्टी अधियापक सिच्छा परिशत द्वारा निरूपित मार्क दसी सिधानतों के अधिन जारकन सरकार द्वारा कच्छा छ पुद आख दाना सब्सक्तर देख दोन सिधानतों को मिलेगा और विए अद्विम है अब दुकरता है घ्त करके नशीए करा दिता हूँ दस जारी पर लिए आपको परती मा मिलेगा थीक है अब आगे बढ़ता हूं जैसे ओओ कोई भी शिच्छिप बने चाए भासा सिच्रिका बने समाजिक है इसी फेर्कार होना चाहिए जो मैंने भी बताई या ठीक है और यह प्रोब्म सॉल्व हो गिया अपका सीट वाला नहीं अपलाइ कर सकता है यह वाला यह कर सकता है वह i ا松 साया वही होगा देखिए सारेक्स की चिका के लिए अगर निकलेगा तो क्या है राइस सरकार दोरा केंद सरकार दोरा मानिता प्राउट प्रतिस्ठान से बिपीएड या डिपीएड होना चाहिए यह मतलब यह आपका जो वेकेंसी निकलेगा उसके नों सर्ट करता है यदि आप कंप्यूटर एपरेटर का वेकेंसी निकलता है तो यह योग्यता होनी चाहिए यानि आपका इस परकार से हो जाएगा प्रोप्रेटर को साड़े साथ हजार रुपया मिलेगा तो आपका सारा निकलता हद्द उपर से समेदा के अधार बासे निकलता हे और का सब्सक्राइब प्रिम्दै वड़े यह कंपर कर दो. ह需要 गड़वा जिलह के लिए सरकार दोनाद रोस्टर पर परवावई होगा यानि इस पर पर रोस्टर जो बनेगा वही परवावई होगा 2021 वे जो रोस्टर बनेगा वही परवावई होगा ठीक है यह अस्थानी herself देखिए यहां पर अस्थानियता भी जरूरी है मतलब कोई लोग पुछते हैं कि बार वाले बर सकते हैं कि नहीं दुसरे के लोग तो इसको नहीं बर सकते हैं देखिए यहां पर देखिए यदि गड़वा जिला से फोम निकलता है तो गड़वा जिला का अस्थानिय निवा रॉनना चाहिए उसके बाद जो हो जो वो सहर कंसर करते करेगी प्रमान पत्र भी होना चाहिए आपका अनुमणल से बना हुआ आदगी देखे योगिया अविदीका अपने सेचनिक जाती आवाई से प्रमानीं अभी परमानिर टाया पती के साथ यह तो लिखा हुआ यह सबाब को बाद में करना पड़ेगा तो आपके सारे प्रोब्लम सोल्व हो गये और इसमें कोई एक जाम उगजाम होने वाला है नहीं भहिया मैं आपको बता देता हूं इसमें डायरेक्टली आपका इंटर्व्यू होगा और अगर नया सरकार है हैमाद की सरकार यह किया च सिचिका एवम रोसोया के चेन समंधित विज्यापन देखिए यहां पर जो बेकेंसिया निकलती है कभी-कभी पूर्ण कालिक निकलते हैं कभी-कभी निकलता है अल्प-कालिन तो यह भी डिपेंड करता है मैंने और अल्रेडि कहा है कि कभी-कभी यह कॉंट्रेक्ट बेसि इसमें क्या है आपका देखिए यहां पर दिया हुआ भासा समंदित विशे में शनातक प्रतिष्ठा एंसी टी द्वारा मायनता प्राव संस्तान से बीड के साथ टेट उतिन उच्छ प्रात्मे कच्छाओं में 6-8 या दिसुचित छेत्र भासा जन्जाती भासा में जहारखन होना चाहिए ठीक है तियनि आपका है जहारखन दो द्यूह आपको तुद्र हो ना बहुत जुर्री में लिखा गया है नहीं जहारखन टो त्यूंस चैशने के उगताव प्राप्त अवियर्थी को प्रात्मिक्ता दी जाएगी यानि सीट वाला भी अप्लाइक कर सकता है इसमें जो 2019 वाला निकला था सीट वाला भी अप्लाइक कर सकता है जो 2019 में निकला था लेकिन उसमें जो जेट पास है उसको प्रात्मिक्ता दी जाएगी यहां पर लिखा हु कि यह उनको फाइदा होने वाला है और यह सरकार को उपर डिपेंड है कि वह इस बार जो फॉर्म निकालती है उस पर सी टेट को माहिनेता देना चाहती एक नहीं ठीक है क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है कि टेट वाला को भी मौका मिल सकता है लेकिन जो प्राइरिटी होगी जेट वालों को मौका मिलेगी तो फ्रेंट्स यह वीडियो कैसा लगा आसा करता हूँ कि आपका जो कंफूजन होगा 100% दूर हो गया होगा और ऐसी ऐसी वीडियो में लेटेस्ट लेटेस्ट हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ ताकि आपको कोई कंफूजन नहीं हो त अपने दोस्तों साथ शेयर कर दो तो फ्रेंट्स मिलते हैं एक भीडियम तब तक लिजसा है हिंद जार जार कान बंदे मात्रं